दीपोत्सव की तैयारियाँ तेज हो गई हैं। धनतेरस यानी धन त्रयोदशी से इस पाँच दिवसीय त्योहार की शुरुआत हो जाएगी। लेकिन क्या आप जानते हैं क्यों मनाते हैं धनतेरस और क्या है इसकी कहानी? धनतेरस की कथा भगवान धन्वंतरी से जुड़ी हुई है, जो आयुर्वेद के देवता हैं। इनके आशीर्वाद से धन और अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। इन्हें भी भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। धनतेरस की कहानी के अनुसार एक बार कुछ कारणों से सृष्टि से धन संपदा का लोप हो गया। स्वर्ग पर असुरों का शासन हो गया। इस समस्या के हल के लिए त्रिदेवों ने सागर मंथन कराने का फैसला लिया। इसके लिए देव और दानवों में सहमति बनाई गई। क्षीर सागर में मंथन के लिए भगवान विष्णु ने कच्छप अवतार धारण किया। उनके ऊपर मंदराचल पर्वत को मथानी बनाई गई और वासुकी रस्सी बने। फिर सभी देवताओं और दानवों ने सागर मंथन शुरू किया। इसी से कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी तिथि के दिन चौदह रत्न प्रकट हुए। इसी में भगवान धन्वंतरी और माँ लक्ष्मी भी थीं। माँ लक्ष्मी धन और सुख संपदा की देवी हैं, तो भगवान धन्वंतरी धन और आरोग्य के देवता हैं। इसलिए इस दिन भगवान धन्वंतरी के साथ इस दिन माता लक्ष्मी धन के देवता कुबेर और मृत्यु के देवता यमराज की भी पूजा की जाती है। इसी दिन से दीपावली का पर्व शुरू हो जाता है और इस दिन सोना चांदी या नए बर्तन खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा करने से जातक को आरोग्य की प्राप्ति भी होती है। वहीं माँ लक्ष्मी और कुबेर देवता की पूजा से धन लाभ होता है, जिससे घर में बरकत बनी रहती है। पंचांग के अनुसार धनतेरस उनतीस अक्टूबर को है। इस दिन भगवान धन्वंतरी और देवी लक्ष्मी की पूजा करके लोग धन, स्वास्थ्य और समृद्धि की कामना करते हैं। आइए जानते हैं धनतेरस की पूजा विधि। सबसे पहले हमें जहां पूजा करनी है वहां सफाई करें। शुभ मुहूर्त में भगवान धन्वंतरी देव के साथ माँ लक्ष्मी और कुबेर देवता की तस्वीर या मूर्ति की स्थापना करें। इनके सामने घी का दीपक, अगरबत्ती जलाएं और शाम को द्वार पर भी दीपक जलाएं। भगवान को फूल मिठाई अर्पित करें। एक बर्तन में पानी भरकर उसमें कुछ फूल डालें और भगवान धन्वंतरी के पास रखें। फिर भगवान धन्वंतरी और देवी लक्ष्मी की आरती करें, उनके मंत्र पढ़ें। मन ही मन धन और अच्छे स्वास्थ्य की प्रार्थना करें। पूजा समापन के बाद सभी को प्रसाद बांटें और धनतेरस की शुभकामनाएं दें। इसके अलावा इसी अवधि में धनतेरस भी है, जिसे धन त्रयोदशी और धन्वंतरी जयंती भी कहते हैं। यह पाँच दिवसीय दीपोत्सव का पहला दिन होता है। धनतेरस के दिन से दीपावली का त्योहार प्रारंभ हो जाता है। मान्यता है इस तिथि पर आयुर्वेद के जनक भगवान धन्वंतरी समुद्र मंथन से अमृत कलश लेकर प्रकट हो हुए थे। इसी कारण से हर वर्ष धनतेरस पर बर्तन खरीदने की परंपरा निभाई जाती है।
कहा जाता है, जो भी व्यक्ति धनतेरस के दिन सोने, चांदी, बर्तन, जमीन, जायदाद की शुभ खरीदारी करता है, उसमें तेरह गुना की बढ़ोतरी होती है। चिकित्सक अमृतधारी भगवान धन्वंतरी की पूजा करेंगे। इसी दिन से देवता यमराज के लिए दीपदान से दीप जलाने की शुरुआत होगी और पाँच दिनों तक जलाए जाएंगे। इस दिन खरीदे गए सोने या चांदी के धातुमय पात्र अक्षय सुख देते हैं। हिंदू कैलेंडर के अनुसार कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को धनतेरस का त्योहार मनाया जाता है। यह पाँच दिन चलने वाले दीपावली उत्सव का पहला दिन होता है। धनतेरस से ही तीन दिन तक चलने वाला गोत्री रात्र व्रत भी शुरू होता है। आओ जानते हैं कि धनतेरस के दिन ऐसा कौन से पांच कार्य करते हैं जिससे घर के संकट मिटकर धन और समृद्धि घर में आती है। पांच देवों की पूजा धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी, लक्ष्मी, कुबेर, यम और गणेश जी की पूजा होती है। धनतेरस के दिन ग्रामीण क्षेत्र में मवेशियों को अच्छे से सजाकर उनकी पूजा करते हैं, क्योंकि ग्रामीणों के लिए पशुधन का सबसे ज्यादा महत्व होता है। दक्षिण भारत में लोग गायों को देवी लक्ष्मी के अवतार के रूप में मानते हैं, इसलिए वहाँ के लोग गाय का विशेष सम्मान और आदर करते हैं। दीपदान धनतेरस के दिन यमराज के निमित्त जिस घर में दीपदान किया जाता है, वहाँ अकाल मृत्यु नहीं होती है। धनतेरस की शाम को मुख्य द्वार पर तेरह और घर के अंदर भी तेरह दीप जलाने होते हैं, लेकिन यम के नाम का दीपक परिवार के सभी सदस्यों के घर आने और खाने पीने के बाद सोते समय जलाया जाता है। इस दीप को जलाने के लिए पुराने दीपक का उपयोग किया जाता है, जिसमें सरसों का तेल डाला जाता है। यह दीपक घर से बाहर दक्षिण की ओर मुख कर नाली या कूड़े के ढेर के पास रख दिया जाता है। इसके बाद जल चढ़ाकर दीपदान करते समय यह मंत्र बोला जाता है। कई घरों में इस दिन रात को घर का सबसे बुजुर्ग सदस्य एक दिया जलाकर पूरे घर में घुमाता है और फिर उसे लेकर घर से बाहर कहीं दूर रख कर आता है। घर के अन्य सदस्य अंदर रहते हैं और इस दिए को नहीं देखते हैं। यह दिया यम का दिया कहलाता है। माना जाता है कि पूरे घर में इसे घुमा कर बाहर ले जाने से सभी बुराइयां और कथित बुरी शक्तियां घर से बाहर चली जाती हैं। खरीदें धनिया धनतेरस के दिन सोना खरीदने का प्रचलन है। सोना नहीं खरीद सकते हैं तो पीतल का बर्तन खरीदें। ये दोनों वस्तुएं नहीं खरीद सकते हैं तो पीली कौड़ियाँ और धनिया खरीदें। खासकर धनिया खरीदना बहुत ही शुभ होता है। धनतेरस के दिन किसान लोग धनिए के बीज खरीदते हैं और आम शहरी पूजा के लिए धनिया खरीदता है। धनिया खरीदना शुभ माना जाता है। मान्यता है कि ऐसा करने से भी धन का नुकसान नहीं होता है। धनतेरस के दिन आप कौड़ियाँ खरीदें और यदि वे पीली ना हो तो उन्हें हल्दी के घोल में पीला कर लें।
बाद में इनकी पूजा कर अपनी तिजोरी में रखें। इसके अलावा धनतेरस के दिन शुभ मुहूर्त देखकर बाजार से गांठ वाली पीली हल्दी अथवा काली हल्दी को घर लाएँ। इस हल्दी को कोरे कपड़े पर रखकर स्थापित करें तथा षडोपचार से पूजन करें। दान करें। धनतेरस के दिन यदि आप चीनी, बताशा, खीर, चावल, सफ़ेद कपड़ा आदि अन्य सफ़ेद वस्तुएँ दान करते हैं तो आपको धन की कमी नहीं होगी। जमा पूंजी बढ़ने के साथ ही कार्यों में आ रही बाधाएँ भी दूर होंगी। इस दिन यदि आपके दरवाजे पर कोई भिखारी, जमादार या गरीब व्यक्ति आए तो उसे खाली हाथ न भेजें। आप कुछ न कुछ उसे ज़रूर दें। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। धनतेरस पर यमराज जो दीपदान किया जाता है या कहें कि उनके निमित्त घर के चारों ओर दीप जलाकर उनकी पूजा की जाती है। आखिर धनतेरस पर यमराज की पूजा क्यों की जाती है, इसके पीछे दो कथाएँ प्रचलित हैं। पहली कथा, इस कथा के अनुसार एक बार यमदूत एक राजा को उठाकर नरक ले आए। नरक में राजा ने यमदूत से कहा कि मुझे नरक क्यों लाए हो, मैंने तो कोई पाप नहीं किया है। इस पर यमदूत ने कहा कि एक बार एक भूखे विप्र को आपने अपने द्वार से भूखा ही लौटा दिया था, इसीलिए नरक लाए हैं। राजा ने कहा कि कहा कि नरक में जाने से पहले मुझे एक वर्ष का समय दो। यमदूत ने यमराज की सलाह पर एक वर्ष का समय दे दिया। राजा पुनः जीवित हो गया और फिर वह ऋषि मुनियों के पास गया और उसने उन्हें अपनी सारी कहानी बता दी। तब ऋषियों के कहने पर राजा ने कार्तिक मास की कृष्ण त्रयोदशी को खुद ने व्रत रखा और ब्राह्मणों को एकत्रित कर उन्हें भरपेट भोजन कराया। वर्ष भर बाद यमदूत राजा को फिर लेने आए और इस बार वे नरक ले जाने के बजाय विष्णु लोक ले गए। तभी से इस दिन यमराज की पूजा की जाती है और उनके नाम का दीपक लगाया जाता है। दूसरी कथा। दूसरी कथा के अनुसार हिम नाम के एक राजा का पुत्र हुआ तो ज्योतिषियों ने बताया कि यह अपने विवाह के चौथे दिन मर जाएगा। राजा इस बात से चिंतित हो गया। पुत्र बड़ा हुआ तो विवाह तो करना ही था, उसका विवाह कर दिया गया। विवाह का जब चौथा दिन आया तो सभी को राजकुमार की मृत्यु का भय सताने लगा, लेकिन उसकी पत्नी निश्चिंत होकर महालक्ष्मी की पूजा करने लगी, क्योंकि वह महालक्ष्मी की भक्त थी। पत्नी ने उस दिन घर के अंदर और बाहर चारों ओर दिए जलाए और भजन करने लगी। उस दिन सर्प के रूप में यमराज ने घर में प्रवेश किया ताकि राजकुमार को डंस कर उसकी जीवन लीला समाप्त कर दी जाए। लेकिन दीपों की रोशनी से सर्प की आँखें चौंधियां गईं और उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि किधर जाएँ। ऐसे में वह राजकुमार की पत्नी के पास पहुँच गया, जहाँ वह महालक्ष्मी की आरती गा रही थी। सर्प भी उस मधुर आवाज और घंटी की धुन में मग्न हो गया। सुबह होने के सर्प के भेष में आए यमराज को खाली हाथ लौटना पड़ा, क्योंकि मृत्यु का समय टल चुका था। इससे राजकुमार अपनी पत्नी के कारण दीर्घायु हुए और तभी से इस दिन यमराज के लिए दीप जलाने की प्रथा प्रचलन में आ गई। दीपदान धनतेरस के दिन यमराज के निमित्त जिस घर में दीपदान किया जाता है, वहाँ अकाल मृत्यु नहीं होती है। धनतेरस।